इंद्व अदूसरे टेस्ट से पहले डुपलेसिस ने दक्षिन अफ्री की गेंदवाजों को शमी से सिखने की दी सला कप्तान फाप डुपलेसिस को लगता है कि दक्षिन अफ्रीका के युवा तेज गेंदवाज मुहम्मद शमी से बहुत कुछ सीख सकते हैं जिसमें घरेलू परिस्थितियों में प्रभावशाली गेंदवाजी करना भी शामिल है शमी ने पहले टेस्ट के पांचवे दिन विशाखा पट्टर नमिगातब गेंदवाजी की जिससे भारत ने दो सावटीन रन से मैच को अपने नाम किया डू प्लेसेस ने दूसरे टेस्ट से पहले बुदवार को यहां कहा कि मैंने अपने एक युवा गेंदवाज से कहा कि आपके लिए यहां सीखने का अच्छा मुका है मैंने कहा कि आप देख सकते हैं घरेलू परिस्थितियों में जब कोई शीर्ष पर होता है तो कैसा क्रिकेट खेलता है उन्होंने कहा कि युवा गेंदवाज क्रीज के कौन का इस्तिमाल और गेंद को रिवर स्विंग कराने के बारे में सीख सकते हैं ऐसे में जाहिर है सीखने के लिए काफी कुछ है। वह ऐसे गेंद बाज हैं जिनकी गेंद स्टंप्स से बहुत ज्यादा टकराती है। गेंद बाजी के लिए हाद से भी काफी कुछ सीखा जा सकता है। हमें यह सुनिश्चित करना होगा कि हम बेहतर करें। खास कर पहली पारी में हमने काफी वाइट गेंदे फिंग की पहले टेस्ट जिससे उन्होंने आसानी से रन बनाए। जो भी स्विकेट ले सके और बड़ा स्कोर खड़ा कर सकें। उन्होंने कहा कि पहले टेस्ट में हम भी स्विकेट नहीं निकाल सकें। यह ऐसा प्षेतर है जिसमें हमें सुदार करना होगा। इससे अप मेंच विजेता बनते हैं। हम ऐसे खिलाडियों का चयन करना चाहेंगे जो मेंच में प्रभाव छोड़ना चाहेंगे। पुने में 2017 में स्पिन्रों की मदद वाली पिच पर आस्ट्रेलिया ने भारत को हराया था लेकिन साउथ अफ्रिका के कप्तान का मानना है कि यहां पे एक तरफा नहीं होगी क्योंकि यह टेस्ट चैंपियंशिप का हिस्सा है। उन्होंने कहा टेस्ट चैंपियंशिप के शुरू होने से इसमें बदलाव आया है। यहां तक की साउथ अफ्रिका में हमोसत से खराब पिच नहीं रख सकते क्योंकि इससे अंकम होंगे।